नमस्कार स्वागत आपका एंडी टीवी देख रहा है आप मैं हुआ आपके साथ रितोसी बोलने का बोलने से बदले गाजरियां प्रश्यम बंगाल विधान सभा ने बेटियों के साथ बरबरता करने वालों पर सक्ति की पहल की है वहशियों को 36 दिन के अंदर फासी देने की बात कही गई है सवाल ये है कि इस विधेया के पास होने की बात अब आगे क्या क्या इसे राश्ट्री इस्तर पर लागू किया जा सकता है ध्यान देने की बात ये भी है कि पश्यम बंगाल विधान सभा से पारित इस प्रस्ताव का BJP ने भी समर्थन किया है सवाल ये भी है कि क्या ये जो बेटियों के खिलाब वहशिपन की हद करने वाले अपराधी हैं उन्हें कानून का भैस सताएगा आज हम इसी पर बात्चुत करेंगे और समाज में दिख रहे कुछ बेहत नेगेटिव बदलाव की वज़व क्या है इसके बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे क्या ये इंटिविजुएलिटी के बढ़ते असर का भी नतीजा है तमाँ दूसरे सवाल भी होंगे और समाज के एक हिस्से की मानसिक्ता को समझने के लिए हमें आपकी राय की भी ज़रूरत होगे आप हमें कॉल करें हमारे नमबर लगाता ट्रिवी स्क्रीन पर फ्लैश होता रहेगा इस नमबर पर कॉल करके आप हमें अपनी राय दे सकते हैं कुछ सवाल हो तो आप अपनी सवाल भी पूछ सकते हैं और चलिए बढ़ते आगे दुश्कर्म के आरूपियों को जाच के 36 दिनों के अंदर फासी देने को लेकर क्या सोचते हैं बेमेत्रा के लोग यह आपको दिखाते हैं पस्चिम बंगाल की घटना को लेकर देश में बवाल मच गया था दरसल एक डाक्टर बेटिया के साथ इस जगन रेप और हत्या के बाद इसको लेकर पूरे देश में उफान हो गया था खासकर युवाएं और महिलाएं सबसे ज़्यादा मुखर हुई थी इसी बात के बाद वहां के जो सरकार है उन्होंने एक विद्यक लाया था जिसे पास किया गया है इस विद्यक को लेकर हमार साथ इस छेत्र के कुछ जन प्रत्रीदी है इस्थानी ग्रेणी है और आम लोग है और सबात के छेत्र में काम करने वाले लोग है तो चलिए हम सीधा बात करते हैं उनसे कि इस विद्यक को लेकर उनका क्या कहना है जि क्या कहेंगे इस विद्यक क लेकिन पास होने के लिए लोगसभा में दिक्कते आएगी कि ये पास कैसे होगा क्योंकि ये विपच्छ में है और दूसरी बात ये भी कि बंगाल सरकार ने जो समय उधित है कि 21 दिन में एफ आई आर हो जानी चाहिए और इसकी जांच की रिपोर्ट आने से तुरंत दोसियो कर दस दिन में कारवाई होनी चाहिए बिल्कुल कठोर कानिन की बात करें दूसरा चीज जनोंने कहा है राजनीती भी होती है महिलाओं के मुद्दे पर जैसे विद्यक आ गया आब इसको क्या राजनीतिक छेत्रे से जुड़े है क्या देखते क्या बुलेंगे इसमें अब इसको स्वागत करते हम महिला और इसे कड़ाई के इस पूरे हमारे भारत वर्श में लागो होने चाहिए बिल्कुल इन का कहना है कि पूरे भारत वर्श में लागोना चाहिए हमाई साथ एक ग्रिणी वुजर्णी महिला है जी मैं एक चीज़ जानना चाहूंगा कि कानून आना चाहिए, क्या भी ग्रिनिक होने चाहिए इस तो चलिए तो उसके हम सम्मान करेंगे और उसका स्वागत करेंगे रही बाद आजकल जो इस संदर में आपने पूछा है कि बंगाल में जो अभी नया जिनियम लाग हुआ है उसके तहत मैं कहूंगी कि कि इस अधिनियम को आगे बढ़ाते हुए भारत सरकार को भी इसमें अपनी हामी भार्णी होनी चाहिए हमारा उद्देश यहां पर सिधा महिलाओं से बात करने कि हम कोई कानून के दबाव नहीं बना रहे को ची आप क्या चाहती कि महिला होने नाथ इस कानून को लेकर क्या महिलाओं के लिए एक बहुत सम्वेदन शिल मामला है और मैं चाहती हूं कि जो बंगाल सरकार जो विध्यक रस्तुत करी है वो स्वागत योग्य है और केंद्र सरकार को उसमें सहमती देनी चाहिए और यह जैसे अभी दीदी लोगों ने कहा कि पूरे भारत वर्ष में ला दो बार आसी दी गई थी लेकिन दोनों बार न्याले की ओर से बच गया क्या कहेंगे एक न्याले इन प्रत्या को लेकर आप बहुत ही शर्मसार करने वाली घटनाए होरी है जो लगातार हम यूस पेपर में पढ़ रहे हैं और अगर इसमें आरोपियों को अगर यह पता च बंदाल की सरकार ने जिस विदेख को पारित किया वो निश्चीत रूप से बहुत अच्छा विदेख है और यह पूरे बंदाल ही नहीं पूरे देश में लागो होना चीए और केंद्र सरकार्ती भी अफील कर रहे हैं कि ऐसे विदेख को कड़ाई से पालन करने के लिए व बकील है मनिश्चा अनदिर जी जूड़ गई है जो कि मोटिवेशनल स्पीकर है सभी से हम इस समामले को समझने की कोशिश करेंगे चुके देखिए पश्चिम बंगाल में यहां पर हमने देखा कि 36 दिन में फासी तो एक बिल जो पास हुआ है मुझे लगता कि कुछ बुजी आप तायम जी जी लॉट लाया जा सकता इस तरीके का यह बहुत अच्छी चीज है कि क्राइम अगेंस्ट जो जो लिए जो हीनियस प्राइम अगेंस्ट विमन है उसको स्टेट रिकगनाईज कर रहा है और उसकी ग्रैविटी को समझने की कोशिश कर रहा है और इस तरीके कि जब पनिशमेंट होती है और उसके साथ टाइम लाइन होती है यह डेटरेंट के रूप में माना जाता है ताकि विमन की जो सिक्यूर्टी और सेफटी है वो एक इमपोर्टन टास्क बन जाए स्टेट का और एक सिक्यूर स्टेट बरें बट आपको इसके स अगर कोई एक है कि वो इनसान गिल्टी नहीं है हमारे आपे अपील का प्रोविशन होता है और अगर उसको फासी हो जाए तो यह बहुत गलत होगा कि कोई इनसान अगर अगर किसी तरीके की कारवाई होकर अगर उसका नाम आ चुका है और उसको इस तरीके की पनिशमेंट हो जाए तो यह पहली चीज दूस्री चीज आपको देखने की जरूवत है कि सिरह क्राइम की बात नहीं हो लिए है यहां पर यहां पर इंवेस्टीं की बात हो इनसान इंवेस्टीएशिगेशन करे और फूल्पूरव इंवेस्टीशइशन करें जहां पर बहुत बंग करते हैं, बात करते हैं, गर एःप करने से किसी विक्टिम विक्टिम Johannis hat इन थो ठीन होने बीम होता है तो थो थी है, पहले भी थी लिए प्रिजिनन थी हीर प्राइब्ड करती है, जे ही इन्वेटिजिएंग्टी बात करते हैं, उकेpal eine और ट्रांस्परेंसी यह सारे पहलू एक साथ देखने पड़ेंगे बट अगर आप मेरा परसनल व्यू मानेंगे तो हाँ हमें सक्त लौग की जरुवत है बिकोज हम क्राइम अगेंस्ट विविमेंट की जब बात करते हैं तो यह क्राइम अगेंस्ट सोसाइटी है मिल्कुश सक्त लौग की जरुवत है काकोली जी पर विशी से मैं कॉमेंट लेना चाहूंगी काकोली जी देखिए कि 36 दिन में फासी की सजा को लेकर बात कहीं गई है मध्यप्रदेश का भी मैं आपने जिकर करना चाहूंगी 2017 में यहाँ पर भी कानून आया 12 साल तक की जो ब उनमें डर पैदा होगा क्या वाकई में वो इस तरीकी के अपरात करने से अब रुखेंगे जी जैसे अभी खुश्पूजी ने बताया मैं भी उस चीज़ को दो रहा हूंगी कि हाँ वेलकम है इस विधे का क्योंकि सक्त कोई भी पनिश्मेंट हो या कोई भी रूल्स और स्ट्रिक्टनेस बहुत इंपॉर्टन्ट है उसमें अगर तुनी की लूपोल्स हो जाएं कहीं से भी वो डीला पड़ जाए तो उसका पाइदा नहीं होता जब हम सब को पता है बहुत इंपॉर्टन्ट है दूसरा इसका एक साइकलोजिकल प्रक्ष मैं जरूर कहना चाहू अगर पैनल्टी डेथ पैनल्टी की बात कर रहे हैं तो पीर अफ डेथ की भी बात होती है कि कम से कम उस डर से शायद कुछ कमी हो तो वह एक इंपॉर्टन पक्ष है हर चीज में इसलिए पैनल्टी नहीं दी जाती लेकिन इस जगन्यकाज्य के लिए अगर यह किया जा रह होगा कि इसकी सजा कितनी कमी हो सकती है यह एक बात है दूसरी तरफ यह जरूर जयान देना पड़ेगा कि जहां पर रूल्स हैं वहां पर रूल्स तोड़ने की भी बात आती है और इंडिया में जिस तरह से होता है कि इंफ्लूएंस होता है यहां वहां होता है जो आपने बहुत इंपर्टन है कि हम लोग उस लूप फोल्स की तरफ बहुत ध्यान दे कि गंभीटता से अगर चीज़ों को बनाया जा रहा है इतने लोग जुड़े हैं सारी महिलाएं जुड़े हैं अगर सब लोग इस चीज़ को मान रहे हैं तो उसको गंभीरता से पालन भी किया जाए कि हां सब जगर ना के वल पश्चिम बंगाल बलकि सब ही जगर सेक्यूरिटी के लिए यह चीज़ करना मेरे का से बहुत वेलकम स्टेप होगा बिल्कु मनीशा जी भी हमारे साथ जुड़े हैं मनीशा जी जिस तरीके से हम देखते हैं कि समाज में हम कहते हैं कि समय के साथ जो बदलाव हुए हैं उसके चलते हैं इस तरीके की हम घटनाई भी देखते हैं तो क्या ये भी जरूरत महसूस होती है जाहिर सी बात है कि समय के बदला हो और जोस तरीके से 36 दिन में फासी की सजा ये भी एक एहम बदलाव यहां पर पूरे देश पर भी हमें इस तरीके की कानून का देखने को मिलना चाहिए बिल्किल बदलाव प्रकृति का नियम रिखन सो बदलाव को पो ना भी चाहिए कि परस्तितियां बदल रही है तो उसके साथ साथ कानून में भी बदलाव होना ही चाहिए कि जिस तरह कि अपराद हम देख रहे हैं हमारी बच्चियों के साथ तो रहे हैं जैसा कि अभी बताया कि हां कानून पिल्ले भी बनेगी लेकिन एक सब्सक्त कानून बनना बहुत जरूरी है और मैं अगर बात कर हो चोटी बच्चोटी बच्ची होती तो उनके लिए उनके साथ जो गलत होता है और जिक जगन अपराद होते हैं उसको देखकर कि मुझे होसा लगता है कि जितने वी जो अपरादी है उस जरूर कहीं नकली पुड़ा उसा तो दलेंगे अगर इस तरीके के सक कानून क्योंकि हमारा जो भारत है अभी तक हम नारे भारत को बहुते सहिंशी माना चाहता है सब अपनाने वाला एक सब को अपनाया है और हमारी जो द्रष्टी कुन हमेशा रही है वो अपनाने वाली रही है और सब को साथ में लेके चलने वाली रही है और सब को साथ में लेके च अगर इस तरीकी की कोई चीज़ गोटी है, तो बेशक इस तरीकी की कानून होने ही चाहिए. मैं इस बाद से अगरी करती हूँ कि यस एडिस्टिकेशन स्टॉपर होने चाहिए, लेकिन अगर इस तरीकी की सफ्तारों नहीं होगी, तो अपरादी बहुत आसानी से इस तरीकी की अपराद चलता रहेगा और बहुत लिबर्टी लेकिन, बहुत और ब्रैंकेड लेकिन, तो I am really very happy और मैं इस बाद को बहुत इसका स्वालत करती हूँ, और इस बाद को बहुत अप्रिशेट करती हूँ कि इस तरीकी का सक्तार कान कानून तो कई दफा बनते हैं, लेकिन ये देखने को मिलता है कि उसका implementation नहीं हो पाता है, तो इस तरह के कानूनों के अगर बात किये जाए, तो किस तरीके से इसमें सकती लाई जाए, और यहाँ पर ज़रूरत ये भी होगी कि जो कानून बनाए गए हैं, उसका जमीन पर क सबस्काइब होगी कि पारा सुच्छ को जसे अरहितर है कामें के अष्यनों कर्णे को में के में रहे हैं, यह उनके की यह पीज़sk दूहिए हैं, दिवारे धारПांट हो ढरेए हैं, च्छा में हमने लाग這裡, एक 5 इसनत्र पारान हम ज़ड़े हैं, और बनाए कॉज़ प्यर अगर आप देखोंगे तो विमन सेंट्रिक बहुत सारे कामून बनाए गए हैं टाइम लाइन दी गई है कि कितने दिनों में पुलिस को इन्वस्टिगेशन कंप्लीट करनी है उसके बाद में ट्राइल कितने दिनों में चलेगा टेक्नोलोजी का इंवल्मेंट की बात की गई तो मैं ये बोल विए हूं कि यह जो सारे कानून है इनको इंप्लिमेंट करना इनको सिस्टम में लेकर आना जो हमारी लॉइन फोर्स्पेंट एजनसी इस बारे में विक्टिम को और आम जनता को बताना बहुत जरूरी है बिकॉस आपको और मुझे यह पता भी नहीं होता ह हैं कितने हमारे हमे लेकर कितने राइस बनाए गए हैंट तो जो पावर्फुल इंसान होता है वहां पर हा है पुलिस स्टेशन उस टाइन पे और उन्हें जंता की गाइडेंस बनना होगा, उनकी आखे बननी होगी लॉग को लेकर, और ये हम देखते हैं कि हमें कितना डर और भायर ऐसा है किसी पुलिस स्टेशन में जाकर रिपोर्ट करने में, तो I think यहां पर तोड़ा चेंज़ दान पर जंता के लिए और ये जो सारी चीजें उनको ये options बताने होंगे, ताकि जो डर और भाय है हमारी enforcement agencies को लेकर एक victim के मन में या एक society के मन में वो चला जाए, पहली बात, दूसरी बात जहां मैं आपको बात करी हूँ, accountability or transparency की, तो वहां पर बहुत क्लिरली accountability or transparency लाने के अगर कोई फेर बदल या अगर किसी तरीके की चीजे पाई गई हैं जहां पर जिनके पास power है, जैसे कि law enforcement agency के मैं बात करी हूँ, अगर उनकी तरफ से investigation में delay है, उनकी तरफ से फेर बदल है, जहां पर evidence की बात होती है, हमने देखा है, बहुत जितने matter support में आते हैं, जिस त पूछे, अशुक जी अपना सवाल पूछे, जी सर, पूछना है कि कानून तो बहुत बढ़िया, भिल तो बहुत बढ़िया पास किया है, सरकार ने, बट क्या ठाने में एफायर होगी, और यदि एफायर होती है, तो में पूछा हूँ, आप अपने सवाल पूछे, वकिर स साइब आपका सवाल सुन रही है, आपका जवाब भी देंगी? आपका जो सवाल है, चुश्छ सोच अपने भी अश्योग जी का सवाल सुना होगा, और कानून बनते है, लेकिन उसपर जैसा कि आप बात भी कर रहे थे की कानून तो बनते हैं, लेकि उसपर कारवाई नहीं होती है, उन्होंने कहा कि चार-पाँच केस ऐसे देखे हैं, ज इसमें उसका कोई निप्टा रही नहीं हुआ. मुझे F.I.R. करवानी है. उसके बात भी अगर नहीं होती हैं, तो यहीं मैं आपसे बही बात कर रही थे, रितु जी, कि हमें यहां पर यह देखना होगा, कि किस तरीके से लौ एजनसी अगर अपना काम नहीं करती है, तो I think हम तीनों जो यहां पर है, speaker, including yourself, रितु, हम सब को तब समझ में आएगा कि अच्छल में genuinely कुछ होने की जरुवत है, विको सब लौ बनाना नहीं है, उनको enforce करना, enforce करने के बाद में यह देखना कि वो implement हो गए हैं अच्छे से, और उसका, अगर उसका कोई misuse हो रहा है, उन laws को related, तो उसके लिए क्या प्राफधान है, यह पूरी चीज़े देखना, तब जाकर एक पूरा cycle complete होता है, एक cycle complete करने से काम नहीं होगा. जी, काकोली जी, मेरे क्यांसे कुछ कहना चारी, खुश्बूजी को बड़े गौर्श से सुन लेते हैं, काकोली जी. जी, मैं कुश्बूजी की बात को ही मैं add करना चारी हूँ, कि बहुत important है, वो alertness के बात कहरा है, कि जहां भी जो भी officials हैं, जहां पर यह implementation होने के जरूरत है, और ठाजा रहा है बार बार, एक बार नहीं, कई बार, कि वो नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है, evidence मिट जा रहा है, देर हो जा रही है, time line फेतम हो जा रही है, FIR नहीं हो रहा है, ऐसे में officials की alertness, उनके sincerity पर जरूर कोई प्रावदान हो, ताकि वो भी answerable हो, कि हमने क्यों नहीं किया, उसका क्या कारण है, और क्या और जल्दी हो सकता है, तो यह 36 दिन हम लोग कह रहे हैं, जल्दी है, नहीं ह होगा, अगर सब लोग इसमें जूट जाए, सब लोग इसमें timely, सारी चुड़ें, मतब FIR करने में जो जिजख है लोगों की जनता की, हम जनता की, वो ना हो, वो जितनी जल्दी हो सके, वहाँ पर अपनी बात लेकर जा पाएं, क्योंकि यह हमारा अधिकार है, पहला, तू पूरी जी, आपकी पूरी बात हम सुनेंगे, इस वक्ते जोती शर्मा जी, हमारे साथ जैपूर से दर्शक जुड़ गई है, जोती जी, अपना सवाल अगर कोई हो, तो पूछ सकती है, कोई राय तो अपनी रखें जी, मेरा सवाल ये था, कानून तो बहुत अच्छा बनाया है, लेकिन क्या पूलिस वाले तुरंत F.I.R. लिखेंगे, क्या इसके पर तुरंत कारवाई होगी, इसके साथ-साथ क्लॉस देने चाहिए, कि पूलिस वाले ने अगर नहीं लिखा, तो इसके उपर कारवाई हो अगर आप लोग जैसे कि अभी डॉक्टर बिटिया के केस में हुआ है, तो आप पुलिस वालों को भी इसमें आप लीजिए, वो तुरंत इसके उपर करें, अदर्वाईस इंप्लिमेंट होगा ही नहीं आपका, क्योंती नीचे से ही सारा खाता खराब है, चले बहुत कह रही थी, उनकी पूरी बात सुन लेते हैं, काकुली जी, जी, मैं यही कह रही थी, जो उन्होंने पूछा, शायद मैं उसी बात को लेकर आगे बढ़ रही थी, कि हर जगह पर हमें उतनी तद परता, सिंसिरिटी और अलर्टनिस की ज़रूरत है, अगर होगा, तो शायद बहुत अच्छा है, विदेख बहुत अच्छा बना है, हम लोग सब उसका वेलकम करते हैं, सब कुल चीक है, बस एक जो मन में मेरे डर है, वो यह है, कि जब भी कोई भी विदेख आता है, और उसके डर से कुछ बारदातों की गंधीरता बढ़ जाती है, जैसे अब शायद मुझे नहीं मालूम, लेकि शायद ऐसा भी सोच रही हो मैं, कि ऐसा हो सकता है, कि इतने स्ट्रिक्टनिस से शायद लोग एविदेंस को पूरी तरह से खतम करने का पहले से प्लैन मना है, चलिए मनिशा जी का मैं रूप करना चाहूंगी, मनिशा जी बहुत देर से बैठी ह मनिशा जी देखी, एक सवाल ये भी होता है, कानून को लेकर भी हम बात्चुत करें, कि जरूरत ये भी है कि समाज को भी थोड़ा सा सिक्षित किया जाय, लोगों को कानून के बारे में जानकारी भी दी जाय, और जैसा कि हम इन चीजों को लेकर भी बात करें थे कि कई ओर वूहावावावावा मनिष्पकान हम इन चीजों करिवन सुक्षैा जेज़न में एक सब्स्क्कान्या को बात करें साथ नहीं की तो दूक्ता जारुता ज़रूरिय है जो बिलकुल यहां पर ज़रूरत है कि महिलाये हैं, जो लड़कें हैं वो आगे आए इस वक्त वारे साथ को नई मेमान जूरगी ममता शर्माज यहां जुड़की है जो कि चेर परसन NCW की मैं थोड़ा सा देज से आप जूड़ी है कई सवाल मुझे आपसे पुछने थे हारा कि जितना समय उतने में एक सवाल मेरे मन में ये था मैं कि किस तरीके के केसेस आप देखती है उसमें किस तरीके की दिक्कत आती है और ये जो कानून पास वह है उसको लेकर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे देखी इसमें बहुत जादा awareness खैलाने की ज़रुत है क्योंकि हम जब लोगों को बताएंगे ही नहीं बच्चीों को बताएंगे ही नहीं कि है क्या तो बच्चे हम उसको समझ नहीं पाती हैं कानून तो बहुत बन जाते हैं कानून हमने भी बहुत बनाए और उनको सबको स्विकरित भी किया गया लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लिम्लिम्नों है की अम्लिमंटेशन नहीं होता है जब इम्लिमंनों होगा तब ही कुछ काम करता है उनको समाज की शर्म से दूर रहकर और इन सब बातों में एफ आयार दर्ज करानी ही होगी और सबसे बड़ी बात ही है मुझे कहना नहीं चाहिए लेकिन मैं ये कहूंगे कि इसमें पुलीस की लापरवाई भी बहुत जबर्दस हैं पुलीस अगर इतनी लापरवाई नहीं तो शायद इन केसिस में कुछ कमी आए लेकिन मैं ये देख रही हूं कि कमी के बदले दिन पे दिन ये केसिस बढ़ते जा रहे हैं छोटी बच्चियों के साथ जो बिलकुल ना समझे हैं जो स्कूल गोइंग भी नहीं है उन बच्चियों के साथ भी ऐसा हो रहा है मे हिलाओं को एंजियों को लेना चाहिए और प्रोग्राम के माध्यम से बच्चों को ये बताना चाहिए कि ये घलत है टच के बारे में भी बताना चाहिए ये तो बहुत दूर की बात है लेकिन कौन सा टच कैसा है इनसान क्या चाहरा है आप से ये बच्चों को अवेर करने क बहुत जादा जरूरत है और मैं ये तो कहूंगी कि हम सरशक्ति करण की बात तो करते हैं सारी बाते हैं महिला सरशक्त भी हो गई है लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये कि इन केसिज में आज भी कोई कमी नहीं आके बड़ोतरी होती जा रहे हैं सरकारें तमाम वादे करती हैं लेकिन उन वादों को फॉलो नहीं करते उन वादों के लिए फॉलो अब भी चाहिए ओफिसर्स को पुलीस को सबको इन बातों के लिए अवेर करना चाहिए और पुलीस की जो गलतिया है वो बड़ी जबर्दस ने और हमारे साथ और भी जो महमान जुड़ी हुए सभी इस बात का जिक्र किया कि आपर awareness की बहुत जादा जरूरी है कानून बने लेकिन उसका implementation भी यहाँ पर देखने को मिलना चाहिए समय थोड़ा सा कम पढ़ गया ममताजी आपसे और भी बात चित करनी थी आखेर आप सभी हमारे साथ इस चर्चा में जोड़े बहुत बहुत शुक्री आप सभी का हमारे साथ इस चर्चा में जोड़ने के लिए और इसी के साथ यहाँ पर रुकर एक बहुत छोड़े सब रेक के लिए परलोट रहें